दोस्तों Study91 चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज है महात्मा गाधी जी की जैन्तित उनको नमन कर लेते हैं और उनके बारे में कुछ अंटोल्ड फैक्ट स्टोरी आपके लेकर आया हूँ जो आपने किताबों में नहीं पढ़ा है ठीक है आज ऐसी खास ब लिए क्योंकि मैं बहुत डिटेल में चीजों को लेकर चलने वाला हूँ तियाद रखे आज 2 अक्टूबर 2019 को 12 सरकार के द्वारा महात्मा गाधी जी की देड़ सौवी जैन्ति मनाई जारी है चली स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले निवेदन है दोस्तों आप स पूरा नाम क्या है तो उनका पूरा नाम है मोहंदास करमचंद्र गांधी गांधी जी का पूरा नाम क्या है मोहंदास करमचंद गांधी ये मात्मा गांधी जी का पूरा नाम है इनका जन्म कब हुआ था दोस्तों तो 2 अक्टूबर 1869 को 1869 में इनका जन्म हुआ था और इ इस वज़ा से इस दिन को अहिंसा दिवस की रूप में मनाया जाता है। अगली बात आती इनका जन्म कहां पर हुआ था। तो ऐसे तमलुक पढ़ते हैं गुजरात में, गुजरात के अंदर पूरबंदर में, पूरबंदर के अंदर कठिया वार नामकस्थान पर इनका जन्म हुआ था तो याद रखेगा। अचा इनके पिता जी का नाम क्या था। इनके पिता जी का नाम था करम चंदर गाधी। गुजरातियों में टाइटल लिखने की आदत है। इस वज़़ा से मोहंदास करम चंदर गाधी आप नाम में भी समझ गयोंगे ठीक है। तो करम गाधी क्या नाम था। उत्तर चंद गाधी ये तो सिंपल सी हो गई इनके बारे में बाते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अब बात आती हिनके पुत्र के नाम क्या है। चार पुत्र थे दोस्तों इनके कितने पुत्र थे। चार पुत्र थे हैं और चारों लोगों का गोध किसको लिया था एक प्रशन ये भी आपसे एक्जाम में पूछा जाता है तो याद रखे जमुना लाल बजाज दे कि आज के हमारी पूरी की पूरी क्लास एक्जाम बेस्ट है यानि क्या क्वेस्टन पूछा जा सकता है वुज़ पर हम अपनी क्लास दे रहे ठीक है तो जमुना नाल बजाज जी को इन्होंने क्या लिया था गोध लिया था इनके भतीजा थे नाम था मगन लाल गादी क्या नाम था मगन लाल गादी ये आपके लिए नया प्रशन जो आप नहीं जानते हैं याद रखे मगन लाल गादी ने सबसे पहले सदा ग्रह सब्द का प् मगनलाल गांधी जी ने दिया था मातमा गांधी जी की मृत्यू कब हुई थी कब मृत्यू हुई थी तो यादर के 30 जनवरी 1948 को ही थी और किसने इनको जो है अच्छा इस दिन क्या मना जाता है सहीद दिवस मना जाता है ना तो नाम गोटसे का नाम सुनाओगा, उन्होंने इनकी हध्या किया तो 30 जनवरी, 30 जनवरी को दोस्तो सहीत दिवस मनाय जाता है, अब आपके दिमाग में बात और आ सकती है, किसा सहीत दिवस तो जिस दिन चंसेखर, जिस दिन भगत सिंग जी को फासी हुई थी, उस दिन इनके राजनेति गुरू को थे? यमजी रानाऺे, महादयो गोविन्द रानादे, वो इनके गुरू थें. इनकी सिसिया का नाम भी आप से पूछ सकता है, मीरा गैंन इनकी सिसिया का नाम क्या था? मीरा गैंन था, इसको याद रखेगा. अच्छे इनकी आत्मकता बहुत बार पूछा गया एक्जाम में, क्या आत्मकता है, याद रखिए, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, अगर हिंदी में लिखा रहेगा, तो क्या लिखा रहेगा, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, अगर इंग्लिस में लिखा रहेगा, तो my experiment with truth हो ये महात्मा गांदी जी के personal security थे, महात्मा गांदी जी के personal security थे, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब याद रखिए, इनके कुछ किताबे हैं, बहुत famous किताबे हैं, किताबों के बारे में अक्सर आपसे एक्जाम में पूछा जाता है, देखिए, किताब और समाचार पत्र, इन दो चीजों को लेके आपके में बढ़ा doubt रहता है, आज clear कर लिजेगा दोस्तों अपना doubt, ठीक है, बहुत important है doubt clear करना, याद रखिए, पुस्तक में सबसे famous पुस्तक इनकी है, यहाँ पर पहले हिंद स्वराज जो देरा है, इसको याद रखिए, सबसे famous इनकी किताब है हिंद स्वराज ठीक है, 1909 में गुजराती भासामिनों ने लिखा था हिंद स्वराज, इसके अलामा इंडिया of my dream, यह भी महत्मा गांधी जी की द्वारा लिखी गई किताब है, गीता माता साथ महाब्रतिय सब महत्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई किताबों का नाम है, इसके अलामा समाचार पत्र में इंडियन ओपिनियन का नाम सुना होगा, 1903 में आया हुआ था, साउथ अफ्रिका में इसको स्टार्ट किया था, ग्रीन पंपलेट यह भी गांधी जी का है, यंग इंडिया 1919 में आता, हरीजन 1932 आया था, इसमें से दो बहुत है 1919 वाला, दूसरा हरीजन जो 1932 में आता है, जिसमें पूना पैक्ट हुआ था, वो भी बहुत इंपोर्टेंट है, यह दो समाचार पत्र कम से कम आप याद रखेगा, बाकि इंडियन ओपिनियन 1903 में यह दक्षिड अफ्रिका, मुस्समें महात्मा गादीजी दक्षिड नाम थे, वो नाम किन लोगों ने दिया था, यह प्रस्ण भी आप से एक्जाम में पूछा जाता है, तो यादर के सबसे पहला प्रस्ण राश्रिपिता महात्मा गादीजी को किसने कहा, यह भी यूपिटर बलस्टी का एक्जाम हुआ, लोवर पीसेस का, उसमें आया इसने कई बार एक्जाम में पूछ चुका है, तो यादर के राश्रिपिता जो सब्द है, यह सुवाज शंदर बोज जी ने दिया था, किसने दिया था, सुवाज शंदर बोज जी ने दिया था, बापू कौन कहते थे, तो बापू कहते थे पंडित जवाहला नहरू जी, प्यार से महात्मा गादी जी को बापू नाम बुलाते थे बापू, महात्मा की पादी किस ने दिया था, तो रविना टैगोर जी ने दिया था, महात्मा की पादी, रविना टैगोर ही कौन है, जिन्नोंने राष्टर गान लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको याद रखेगा, आगे दोस्तों यहाँ पर देखिए अर्द नगन फकीर किसने महात्मा गादी जी को अर्द नगन फकीर का मतलब आधा नंगा फकीर याद होगा आपको एक कपड़े नहीं पैंते थे ठीक मतलब कपड़े धार करते थे लब पैंसेट कुर्टा पैजामा इस तरह के वस्तर नह ने कहा था विस्टन चर्शिल ने कहा था ठीक है आगे देखिए वन मैन बाउंडरी फोर्स एक इसने कहा था तो लाड माउंड बेटन ने कहा था वन मैन बाउंडरी फोर्स मतलब एक ब्यक्ति ही इतनी सक्ति साली है इतना पावरफुल है कि वो सभी के समान है ठीक है तो य जारेलाल की बहन है, डाक्टर सुसीला नईया, ठीक है, यह मात्मा गाधी जी की बैक्तिगा तक चिकेश सकती, खैर यह बात की बाते हैं, जो हम लोगों के आत्मकथागर हम पढ़ रहे हैं, जीवनी पढ़ रहे हैं, तो इनके बारे में इतनी बाते याद रहने चाहिए, इसके आगी कहानी मैं आपको बता रहा हूँ, 1893 में गांधी जी साउथ अफरीका गए, क्यों, क्योंकि साउथ अफरीका से बुलावाया था दादा अब्दुल्ला का, दादा अब्दुल्ला का एक केस था, एक मामला था, एक मुकदमा था, उसी के लिए ठीक है, इनको वह पर बुलाया था, तो मामला किस बात का था, संपत्ति को लेकरके एक मामला था, उसी को बजाने के लिए मात्मा गांधी जी भारत से बैरिष्ट्री कर चुके होते हैं, यहाँ पर वकालत भी कर रहे होते हैं, बट यहां की वकाला छोड़ करके वह कहां निकल जाते हैं, उस समय में अफ्रीका में रंगभेद की नीती बहुत चल लए थी, रंगभेद आंदोलन चला था, रंगभेद मतलब एक कारे गोलों, काले ब्यक्ति और गोरों के वीच में एक तरक आंदोलन चला था, वह याद रखे गई है उसी समय में, गांधी जी ने पहरी बार सत्या अब स्धाप सिख्जाम में, कि नटाल कांग्रिस के अस्थापना कहा होई है, त्याद रखे साउथ अफ्रीका मुगा है 1894 में, 93 में गए ते 94 में क्या हो गया, अस्थापना हो गया, और दो नए आस्रम की भी अस्थापना किया था, एक तो टॉलस्टाय आस्रम है, लियो 1910 में चलिए आगे बढ़ते दोस्तों आगे दे रहा है कि Phoenix में फिनिक्स आस्रम कहां पर है दोस्तों ये डर्बन में बनाए गया 1904 में तो पहले Phoenix बना था बाद में Tults Taip Farm बना था इसका पूरा नहां था Tults Taip Farm ठीक है तो इसको याद रखेगा ये दो प्रसिद्धा आस्रम ह जो की दक्षिर अफ्रिका में बनाए गयते हैं यह प्रस्ण भी आपस एक्जाम में पूस्ता रहता है ठीक है आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की तरफ यहाँ पर दे रहा है कि 9 जन्वरी 1915 को मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि 9 जन्वरी को प्रवासी दिवस मनाए जाता है तो याद रखे 21 वर्स तक रहे थे, 9 जन्वेरी को प्रवासी दिवस याद रखेगा, इसके लावा एक प्रस्ण और बनता है जो यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, कि महात्मा गादी जी ने कांग्रेस अधिवेशन में सबसे पहले हिस्सा कब लिया, तो याद रखे 1901 में ल में कांग्रेस अधिवेशन में जाकर हिस्सा लिया, तब उतने जादे प्रसीदव चर्शित नहीं थे, आगे देखें चंपारन आंदोलन के बारे में देख लेते हैं, चंपारन आंदोलन जो 1907 में हुआ था, और कहां से संबन्दी था, बिहार से संबन्दी था, दोस्तों बिहार के किसान थे, जिनका नाम था, राजकमार सुकला चंपारन के थे, और इन्होंने चंपारन की समस्या को महात्मा गाधी तक पहुचाया, उसमें इन्होंने बताया कि वहाँ पर अंग्रेजों ने जबरदस्ती नील की खेती लागू करवाई है, और हमें अपने भूम पर तीन कटिया पध्यती से, मतलब अपने भूमे के तीन बटे बीस हिस्ते पर खेती करना अनिवार है नील का, और उसके वज़ा से हमारे भूमी का जो अपजावपन है, वो समाप्त हो जाता है, और उपर से अंग्रेज हमारे साथ दुरवेवहार भी करते रहते हैं, हमें हमारी लागत ने निकल पाती, जिसके वज़े से किसान जो है, वो बड़ी दुरदसा में है, तो यह सारी परिसानिया थी, वो चीजे मैं आपको पढ़ा चुआँ, ठीक है, तो इन परिसानियों के तहत वो अपनी बात यहां लाकर करते हैं, आगे दे रहा कि गांदी जी, राजेंदर परशाद, महादेयो जैसाई, नरहरी, पारिक, ठीक है, मजरूल, उलहक, इन लोगों ने मिलकर कि यह अंदोलन में हिस्सा लिया, वहाँ पर गएं, यह अंदोलन गांदी जी के पक्षमेरा, और फाइनली अंगरेजों से अवायद वसूली का 25 प्रस्त जो है, वो किसानों को लोटा दिया गया, ठीक है, और यह भारत में हमारे लिए अंगरेजों के खिलाब पहली और बड़ी जी थी, और इसी के बाद रविना टैगोर जी ने क्या किया था, महात्मा गांदी जी को महात्मा की उपादी दिया था, इसके पहले उनको गांदी जी बु पहली बार सविना वग्या का प्रयोग भी चंपारन में किया गया था, भारत में चंपारन में हुआ था, ऐसे तो दक्षिड अफ्रीका में हुआ था, 1894 में, खेडा अंदुलन के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, यहां पर दे रहा है दोस्तों, खेडा अंदुलन क आपके बारे में दे रहा है, एक सेकेंड, खेडा तो चला गया हमारा, आपको दिखाई ने देगा, ठीक है, तो खेडा अंदुलन दे रहा, यह 22 मार्च 1918, याद रखेगा, चंपारन कब आपका हुआ था, आपका चंपारन अंदुलन जो था, यह 1917 में हुआ था, और जो ख गुजराद में क्या पढ़ता है, खेडा, ठीक है, खेडा अंदुलन, क्या था, खेडा अंदुलन जो भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, अकाल हो गया था, उसमें सूखा पढ़ गया था, और सूखा पढ़ने की वज़ा से, किसानों की हालत बड़ी दैनी हो गए थी, फहली बार बलबभाई पटेल से मुलकात मातमा गांदी जी का खेडा अंगोलन के दौरान हुआ था, अब आगे बढ़ते दोस्तों, आहमदाबाद का एक बहुत फेमस अंदुलन है, आहमदाबाद मिनांदुलन, ठीक है, आहमदाबाद मिनांदुलन यह वगा था, 15 से लोग बड़े दैनी अमस्ता में थे अंग्रेजों ने बोनस बढ़ाया था और बाद में अंग्रेजों उस बोनस को वापस ले लिया देकि यही पूरी लड़ाई थी कर रहा है कि गुजरात में प्लिक फैलने के कारण मिल के मालिकों से लड़ाई थी क्योंकि जहां पर मज मजदूरों को 50% बोनस जो है एनाउंस किया गया पहले बोनस एनाउंस कर दिया गया बाद में महागाई की कारण इस बोनस को कैंसल कर दिया गया यानि बंद कर दिया गया और इसके बाद हंदामा सुर हो गया मजदूरों की तरफ से तो याद रखिए यहाँ पर दे रहा है अहमदाबाद मिल आंदोलन में किस ने बुलाया था अंबालाल ने बुलाया था तो मित्र अंबालाल के सायोग से ये महात्मा गांदी जी ने आपर आंदोलन किया और फाइनली 20 प्रतिसक जो है यहाँ पर बढ़ा दिया गया बोनस ठीक है और इसके बाद इसी दोरां जो महात्मा गांदी थे इन्होंने पहली बार भूखरताल भी किया था देके दो प्रस्ण बनता है पहली बार सत्यागरा चंपारन में हुआ है लेकिन पहली बार भूखरताल आंदाबाद मिल आंदोलना 1918 में हुआ 15 मार्च को ये प्रस्ण भी आप याद रखेगा ठीक है तो इस तरह से होता दोस्तो 35 प्रस्ण तक बोनस बढ़ा दिया गया तो इसमें भी महात्मा गांदी जी की जीत हुई अब प्लेग जो रोग था उससे संबंदित कुछ फैक्ट आपको दिया जा रहा है याँ पर का जा रहा है कि 1591 में हैदराबाद के निजाम थे मुहम्मद कुली कुदूपसा ठीक है मुहम्मद कुली कुदूपसा का नाम आप जानते होंगे इन्होंने चार मिनार का निर्मार करवाया है और चार मिनार का निर्मार भी कहीं ने कहीं प्लेग इमारत कहीं जाती है उसी से संबंदी देखे दे रहा है कि मुहम्मद कुली कुदूपसा ने प्लेग बिमारी के दौरान ही चार मिनार का निर्मारत करवाया था इसलिए चार मिनार को प्लेग इमारत भी कहा जाता है अचा आपका समय चल दोस्तों आपको पता होगा 14 से 18 क्या चल आप, ये बिस्वुद्यू का समय था, करा कि प्रतम बिस्वुद्यू में अंग्रेजों की मदद करने के काड मात्मा गांदी जी को अंग्रेजों का सारजेंट कहा गया, अंग्रेजों का सार्जेंट यानि सेना में भरती कराने वाला यानि इनोंने मोटिवेट करके भारती लोगों को सेना में भरती कराया जो की बिटीस सेना की तरब से लड़ रहे थे ऐसे भारती ठीक इसको आई याद रखी है और इसमें मात्मा गांदी जी का बहुत योगदा किया जा सकता है और रॉलेट एक्ट के अन्य तीन नाम भी है इसको कहीं-कहीं काला कानून कहा जाता है कहीं-कहीं आतंगवाद कानून कहा जाता है कहीं-कहीं बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील का कानून भी कहा जाता है यह आप से पूछता है मैंने आप से पहली कहा कि आज मैं पूरी हिस्ट्री आपको अच्छे से बता दूँगा और भी बहुत सारे फैक्ट यहां पर लगातार आपको मिलते रहेंगे अब जो आपका काला कानून है यानि रॉलेट एक्ट है इसमें क्या बताएगा इस एक्ट का बिरोध दिल्ली में किसने किया था देखे लो अच्छे यह दोने लोग कौन थे पंजाब के अमरी सरके बहुत बड़े नेता थे इनको गिरफतार करने के बाद पंजाब की जो जनता थी वो अपनी एक सांत सभा कर रही थी कहां पर जलिया वलेबाद में तो वहां पर ही इस हुगा था लेकिन उसके पहले की भी चीज़ जब गादी जी को वहां पर बुलाया गया ठीक है तो गादी जी जाई रहते लेकिन पलवल में ही उनको रोग दिया गया उनको पंजाब नहीं आने दिया गया क्योंकि अगर वहां जाएंगे तो आंदोलन करेंगे और आंदोलन होगा तो अंगरेजों के लिए मुसीबत हो दो नेताओं को गिरफ्तार किया तो नेता कोंते सत्पाला और सैफुदीन किचलो ठीक है और उसी के बाद जलियावाले बाग में ठीक है इनको छुडाने के लिए 13 अप्राइल 1919 को बैसाखी के दिन दोस्तों लोग वहां पर क्या कर रहे थे सामके 4.5 बजे एक सम्मिलन घृषित इसे हैएं एक चीज़ और याद रखेगा यह जानकारी किस ने दिया था डाय經 को कि वहां पर जलियावाले बाग में एक सभा की जारे क्योंकि वो लोग तो पुरी तैयारी के साथ आयते तो यह जानकारी किस ने दिया था तो डाक्टर हंसराज ने दिया था इस दैनी गान था, तो याद रखे करा कि मदन महुन मालिवी ने इसको ताकिकात कमिटी बनाय था, ठीक है उस ताकिकात कमिटी के अध्यक्सता कर रहे थे और उसने कहा था कि वाँपर 1000 लोग मारे गए हैं और 70-74 3000 लोग वहांपर घायर हो गए हैं जबकि हंटर कमिटी ने कहा कि 379 लोग मारे गए और 1200 लोग भायर हो गए हैं इसी दोरान पंजाब में चमन दीप ने एक डंडा फोज बनाई थी आपसे पूसता है कि पंजाब में डंडा फोज किसने बनाई है उसके अस्तापना किसने किया है तो नाम याद रखे चमन दीप मैं पहले भी आपसे कर चुगा हूँ आज बहुत सारे अंटोल्ड फैक्ट आपको मिलने वाले है ठीक है हंटर कमिटी का अनुसार क्या था दोस्तों करा हंटर कमिटी में पांच अंगरेज और तीन भारती अच्छी बात है है ना कि हंटर कमिटी में कौन-कौन सामिल था य जगत ना रहा है ठीक है ये लोग थें आगे बढ़ते हैं खिलाफत आंदोलन की तरफ देखें बहुत जादा आज मैंने यहाँ पर नोट डाउन करवा दिया है खिलाफत आंदोलन इसले करा है कि एक बार रिवीजन हो जाया आपका खिलाफत आंदोलन ये 1919 से 1920 तर चला था खिलाफत आंदोलन करा ब्रिटेन ने टर्की पर हमला कर दिया था आपको पता होगा ब्रिटेन ने टर्की पर हमला कर दिया था उसके बाद जो है उन दोनों के बीच में संदी हुई थी सीवर्स की संदी आपको पढ़ाया जब आपको वर्ड इस्टी की क्लास मैंने लिया उसमें मैंने डेटेल से इस चीज को पढ़ाया ठीक है सीवर्स की संदी अच्छा इस दौरान हुआ क्या कि जो खलीफा का पद है उसको समाप्त कर दिया जाना चाहिए तो खलीफा के पद को बचाने के लिए अली मुसलियार ने खिलाफत आंदुलन चलाया जिसमें भारत से बहुत सारे लोग जुड़े थे जैसे अबुलकलामाजात थे अंसारी जी थे सौकत अली थे ये लोग भारती बेक्ती थे जो उस खिलाफत आंदुलन से जुड़े थे अब इसमें हमारे लिए इंपोर्टन क्या है देखे आल इंडिया खिलाफत कमेटी जी को अपना अध् किसने मुस्तफा कमाल पासा ने इस तरह के प्रस्णभी आप से एकजाम में पूछे जाते हैं आगे देखे इसके बाद स्टार्ट हुआ असायोग अंदुलन ठीक है असायोग अंदुलन के पहले दिन ही पहले दिन कौन सा एक अगस्त 1920 को ही बाल गंगाधर तिलग जी की मृत्ति हो गई ठीक है एक सेकेंड ठीक है उनकी मृत्ति हो गई यहाँ पर दे रहा है यह आंदुलन सुरू हो गया अच्छे मृत्ति होने के बाद आंदुलन को अस्तगित नहीं किया गया उसके बाद भी आंदुलन सुरू हो गया और याद रखिए इस आंदुलन के एक अगस्त को स्टार्ट हुआ था 1920 में आगे दरा कि आंदुलं को चलाने के लिए एक करोड रुपए के साथ एक तिलक स्वराज फंड भी बनाए गया क्योंकि तिलक जी की मृत्ति हुई थी तो उन्हीं के नाम पर एक तिलक स्वराज फंड बनाए गया एक करोड रुपए क और साथी साथ दोस्तों 20 लाक चर्खे हमारे देश में बाटे गए अचा उस समय जो चरखा था ना तो चरखा और खादी यह मांत्मआ गांधी ही चाते थे कि यही आधार बने देश का और चरखा और गाधी यही प्रतीक चिन्द रखा गया था असायोग आंधोलन का असाय सरकारी स्कूल जाना छोड़ दें, कॉलेज जाना छोड़ दें, वकालत करना छोड़ दें, विधान सभा वहन जाना छोड़ दें, विधान परसर सरकारी नौकरी और विदेशी कपड़ों को छोड़ दीजे, आप जब यह सारा काम कर देंगे, तो जो विदेशी राजनीती है वो अपने आप क्या हो जाएगी ठंडी पढ़ जाएगी और उनसे अंग्रेज जो का नुकसान होगा इसके बाद हम क्या हो जाएगे आजाद हो जाएगे तो ऐसी मांचिकता थी महात्मा कार्णी जी की आगे देरा दोस्तो चलिए आगे देखते हैं सरवाधी अच्छा आपसे एकजाम में पूछता है कि सबसे ज़्यादा इसकूल और लोगों ने कहां से हिस्सा लिया तो सरवाधी की स्कूल बंगाल और पंजाब में छोड़े गे थी सबसे ज़्यादा लोगों ने इसकूल अपना कहां छोड़ा था है और क्यूं हुआ था तो याद रहके यहाँ पर पब्लीक जुलूस निकाल लए थी और पता चलता है कि पीछे से पुलिस वालों ने उनसे कुछ हाता पाई किया और उसी गुसे में आगर के लोगों ने वहाँ पर विद्रो कर दिया और पूरे के पूरे थाने में आग लग 21 सिपाई और एव थानेदार जो इसमें मारे कहते चौरी-चौरा कांड इसको कहा जाता है गोरकूर में यह जगा है ठीक है करा कि आंदोलन को हिंसा से बचाने के लिए 19 फरवरी 1922 को गुजरात के बार्दोली में गांदी जी ने आंदोलन गया कर दिया बंद कर दिया 10 मार 24 को मातमा गांदी जी पुनह जेल से रिया हो जाते हैं देखें यह वो हिस्ट्री है दोस्तो जो मैंने आपको कई सारे लेक्चर्स में कवर किया है बहुत सारे लेक्चर्स में हर चीज का एक अलग-अलग लेक्चर मैंने तयार किया है और वहाँ पर डिटेल से चीजों को आप देख रहे हैं Study91 चैनल और हमाई चैनल पे इसी तरह से बैतरीन तरीके से आपको क्लास दी जाती है तो जो लोग पढ़ने के चुको वाकई में जिनको मन करता हो कुछ सीखने का पढ़ने का वो हमारी चैनल से जोड़े निस्ची तुरुप से आपको बहुत कुछ सीखने किया तो याद रखेगा चितरंजन दास इसके अध्यक्च बनाए गये थे और मोतीलान नहरू उसके सचीव थे साथी साथ सुबास चनबोज बिटल भाई पटेल ये लोग इसके मेंबर थे याद रखेगा ठीक है करा इस पार्टी को जब ये पार्टी चुनाओ में आई त तो इस पार्टी को 101 में से 42 सीटे प्राप्त होई थी पहली बार ऐसा हुआ था भारत में कि कोई राजनेतिक पार्टी के स्थापना होई और उसकी इतनी बड़ी जीत होई एक सो एक में से 42 सीटे प्राप्त होई थी और पहली बार सेंटरल असेंबली जो केंदरी बिधान स इसको भी आप याद रखेगा और भी बहुत सा है लोगों को जो है मेर बनाए गया और बड़े बड़े पदो पर रखा गया जैस चितरंजानास कलकत्ता में बिट्थल भाई पटेल हमदाबाद में राजिन प्रसाथ पटना में जवाला नहरू इलाबाद में इसको भी आप हिंदुस्तान सोस्लिष्ट रिपब्लिकन एसोसियसन ठीक है तो अभी स्टार्टिंग में यचारे था और यह बना था 1924 में नहीं लिखा है क्या अचा इधर लिखा तो है 1924 में बना था दोस्तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियसन कहां पर बना था कानपुर में इसक अस्थापना हुई थी, किसने क्या था, दोस्तो बहुत आए लोग थे, सचिना सन्याल थे, चंसे कराजाग थे, रौसन सिंग थे, बाद में रौसन सिंग को दोस्तो इलाबाद में फासी दिया गया था, कई बार ये भी प्रशन पूचता है, जोगेश चटर जी थे, राजें करके पार्टी तयार किया था, यच, आरे, हिंदुस्तान, रिपब्लिकन, एसोसी एसन, ठीक है, याद रखेगा, करा अगस्त 1925 को काकोरी कांड हुआ था, जिसमें एक पैसेंजर ट्रेन को भारती लोगों ने लूट लिया, और उसी के वज़े से काकोरी कांड के नाम से उ इसी दोरां याद रखे भगत सिंग ने नौजवान फोज की अस्थापना किया था, कई बार आप से एकजाम में पूचा गया है, नौजवान फोज, याद रखे भगत सिंग ने नौजवान फोज की अस्थापना किया था, इसी दोरां ठीक है, तो इसको भी आप याद तो याइन की श्टापना किया और अपना पहला मिशाना लाहूर के पुलिस अधिकारी जेपी सांडर्स को बनाया दोस्तो जेपी सांडर्स को माने नहीं गये ते दोस्तो इसके जगह पर जान स्कॉर्ट थे ठीक है और ये उल्टा हो गया था पूरी कहानी बताया था कि कि इस तरह से लोगों ने अपनी बंदूप की नली तान के रखा था कि जैसे हो निकलेगा वैसे ही मार देंगे मारने किसी और को गये थे और मार किसी और को दिये ठीक है तो इसको याद बंबी खाली अस्तान बे पटका और बंबी पटकने का उद्देश उन्हों नहीं नहीं बताया या फेकने का उद्देश उन्हों नहीं नहीं बताया कि हम किसी को हान ही नहीं पहुंचाना जाते हैं बलकि बहरों को हम सुनाना चाते हैं बहरे हो गए हैं जो देश की आवाज को नहीं सुन रहे हैं नोजवाने के हालात को नहीं देख रहे हैं उनको मैं सुनाना चाहता हूँ वहाँ खड़ा ओकर उनने परचा बाटा तो दोस्तों किसी को मारने के उद्दे से नहीं गए हुए थे ये इनका काम था दोस्तों उसके मार्च को यही 23 मार्च 200 सहीर दीवस के रुप में मनाया जाता है ठीक है और लेकिन इसके पहले भी आद रखिए 27 फरवरी अभी मार्च आया नहीं है को उसके पहले कमपनी गार्टेंग के नाम से जानते हैं वहाँ पर गेर करके चंसेकर आजाज से मुटभेड हुआ हलांकि चंसेकर आजाज ने स्वयम ही एक बचे होने के बाद एक गोली जो उनके पास बची वी थी उससे अपने आपको ही गोली मा लिया कि अंग्रेजों के हाथों से मरने स अच्छा है कि मैं खुद से अपने आपको बलिदान कर दो ठीक है इस देश के लिए तो दोस्तों ऐसे बैखती थे इसके पीछे भी कहानी है जब भगत सिंग को फासी की सजा दी गई थी उस समय आजाज जी बड़े परसान हो गए थे वो यहाँ पर आनंद भवन है इलाब अच्छा किसने अंग्रेजो को चल जाती है अच्छा किसने अंग्रेजो को सुचना दिया था तो कई किताबों में दिया हुआ है नेत राम के नाम से आजकल यहाँ पे एक चोरह भी है हलांकि मुझे इसके बारे में थोड़ा सा कम नौलेज है मैंने कहीं से पढ़ा था इस अंग्रेजों ने इन पर इनाम भी रखा था और इस तरह से अंग्रेजों ने चारो तरफ से पार को घेल लिया और वही पर जो है इनसे मुटबेड होती है तो याद रखेगा भगत सिंग से पहले चंसे कराजात जी की मृत्ति हो गए थी ठीक है तो इसको भी आप याद र 1923-24 जिस समय आपकी स्वराज पार्टी बने थी उसी दौरान वारसाड अंधोलन हुआ था ये गुजरात के वारसाड नमक अस्थान पर हुआ था और हुआ क्या था अंग्रेजों ने दो रुपे साथ आना दो रुपे साथ आना के लिए दोस्तों डकैती कर लगा दिया थ और उसके वज़े से वारसाड अंधोलन चलाए गया था वाईकॉम सत्यागरा का नाम सुना होगा 1924-25 में चला था देखिए ये वारा 23-24 में वारसाड और वाईकॉम 24-25 है वाईकॉम जो है दोस्तों ये केरल में चला था केरल के त्रावड कोर में दोस्तों यहाँ पर अगला है दोस्तों की देरा बार्दोली आंधोलन बार्दोली सत्यागरा के नाम आपने सुना होगा 1923 में वा था यह वही सत्यागरा है जिसमें सरदार की उपादी मिली थी बल्लब भाई पटेल जी को ठीक है तो बार्दोली की महिलाओं की तरफ से महात्मा गादी ने यह उपादी सरदार बल्लब भाई पटेल को दिया था करें गुजरात के बार्दोली में जमिदारों की खेती उस समय कौन कर रहे थे काली प्राज आदिवासी कर रहे थे आदिवासीयों का समूध था है ठीक है काली प्राज उनको का जाता था वो कर रहे थे और यहाँ पर दे रहा है कि इन पर 30% टैक्स लगा दिया गया था जो कि अवैद था बल्लबाई पटेल की सायता से 30% टैक्स को हटा करके कितना कर दिया गया 6.23% कर दिया गया ठीक है याद रखे इसी दोरान बारदोली की महिलाओं ने जो है सरदार की पादी दिया था महिला और पिछले दसवर्सों में क्या हुआ है वो जांच परताल करने के लिए आया था लेकिन इसमें कोई भी भारती सदस्य नहीं था इस वज़े से साइमन कमिशन का बिरोध किया जा रहा था 1927-28 के दोराने आया था इसके बिरोध पूरे भारत में चल लए थे और वही साइमन के अधिक्स्ता में साथ अंग्रेजों को साथ सदस्य अंग्रेजों के कमेटी थी उसको तीन फरोध निसवर्टाइस को बंबई पहुचे थे जहां पर उनको काला जंडा दिखाया गया था और गांधी जीन इस कमिशन का बिरोध भी क्या था इसके लिए नारा था गो बैक साइमन यानि कि साइमन कमिशन वापस जाओ साइमन कमिशन वापस जाओ ये नारा था उस समय का क्योंकि इसमें कोई भारती फद्रत नहीं था इसलिए इसका एक और नाम दिया जाता है वाइट मैन कमिशन वाइट मैन कमिशन यानि सभी व्यक्ति के उल क्या थे गो चोट लगी थी जब पुलिस ने क्या किया प्रदसन काधियों पे लाठियां बरसाई थी उसके बाद महात्मागान स्वारी लाला लाजपत्राय के सर पर जो चोट लगी थी वही गंभीर चोट हो गई और इसके बाद इनकी मृत्य हो गई थी याद रखे 17 नौंबर यानि बा 1928 को इनकी भी मृत्य हो गई साइमन कमिशन का सहयोग देने वाली भी कुछ पार्टियां थी जैसे पंजाब की कमिनिस्ट पार्टी ये उस समय अंग्रेजों का सहयोग कर रहे थी मद्रास की जस्टिस पार्टी ये भी सहयोग कर रहे थी और मुस्लिम सफीगूट ये ऐसी पार्टियां थी जो अंग्रेजों का सपोर्ट करने में लगे वे थे वो भारतियों की तरब से नहीं थे आगे बढ़ते हैं लाहोर अधिवेशन 1929 लाहोर अधिवेशन कौन नहीं जानता क्यों क्यों क्योंकि इसी दौरान पहरी बार जंडा फारा आगया था कांग्रेस अ और गरतंत्रवादी हूँ समाजवादी और गरतंत्रवादी गरतंत्र की परिकल्पना कहा से लिया गया है यह फ्रांस के समिधान से लिया गया है फ्रांस के समिधान से गरतं सब लिया गया ठीक है इन सब चीजों को भी आप याद रखिए करा 26 जनवरी 1930 को पहली बार पू यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे नमक कानून तोड़ा जाए सभी राजनेतिक बंदी जो बंदी बनाये गए अंग्रेजों की तरफ से उनको छोड़ दिया जाए सैनिकों के खर्चों में 50% की कटाउती की जाए ताकि जो बजट है वो समल सके तट पर विधेल लाये जाए और सराट की दुगाने बंद कर दी जाए बिजेसी कपलों को जला दिया जाए आत्मरच्छा के लिए हत्यार रखने का आउसर दिया जाए तो यह कुछ महातना गादी जी की तरफ से मांगे थी जो महातना गादी जी नो उस समय में रखा हुआ था दांडी मार्श या दांडी किलोमेटर कई कितावों में 390 दिया हुआ बट आप 375 याद रखे बारह मार्च 1930 को यह सुरू आ था 6 अपरैल को एक खतम हुआ था खुल 24 दिन तक पैदल यात्रा महात्मा गाधिज ने किया था कुल कितने प्रदिदी इसमें हिस्सा लिये थे 78 लिये थे एक महात्मा गाधि थी और यह अंग्रेज ब्यक्ति था अमेरिकी ब्यक्ति था जिनका नाम था न्यू फ्रीमैन के संपादक थे वेब मिलर क्या नाम था वेब मिलर और कुछ अन्य दांडी यात्रा हैं दोस्तों जि करल में वाइकों सत्यागरह के नेता ने किया था जो यात्रा उसके लिए भी इसको दांडी यात्रा की संग्या दिया जाता है। उड़िसा में गोपी चंदे इस तरह की यात्रा की वी थी तो इसको भी आप याद रखेगा। करफ सुवासन बोस ने गांधी जी के दांडी यात्रा को यहाँ पर क्या मुसोलनी के रोम मार्ज से जोड़ा है आप से एक्जामे पूजता है कि मुसोलनी के रोम मार्ज से किसने जोड़ा है इसको त्याद रखे सुवासन बोस ने कहा था और मात्मा गांधी के लिए कहा था मातमा गादी ने भारत में अपना पहला जनभासर कब दिया था तो fervari 1916 में दिया था कहां पर बियच्चू के प्रांगण में दिया था बनारस हिंदू नुँवस्टी को बनाने में सबसे बड़ा युगदान किसका था मुदन मोहन मालवी जी का था महत्मा गदी जी गहां מא मांधार को शाग महत्मा गारास्टीन प्रवगा 32 में आय थी मैं पीछे ही आपको बता दिया हूँ गांदी जी की मृत्तिव देख लिए कराय कि 1948 हुआ था उनके मृत्तिव पर ततकाली प्रदानमंत्री पंडित जवालाल नहरू जी ने कहा कि हमारे जीवन से प्रकास चला गया है हमारे चारो तरफ अंधेरा ही अंधेरा है अंधेकार ही अंधेकार है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं आपसे क्या कहूँ और कैसे कहूँ जिने हम प्यार से बापू कहते थे वो आज हमारे बीच नहीं है वो आज हमारे बीच नहीं है, ये कुछ कथन थे, किसके याद रखेगा, किसके जल्दी सोच के बताई है, जवाहलाल नहरुजी के, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ question दोस्तों मैं आपके लेकर आया हूँ, जो की current से related है, current से, history के नहीं, बहुत history हो गई, current related question है, आप है, सही उत्तर क्या हो जाएगा, मुंबई में, बोल दे रहा हूँ, आप याद कलोगे न, लिखने के जरूत नहीं है न, मुंबई याद रखेगा, गांधी जी की किस जैन्ती पर स्वक्ष भारत अभियान सुरू किया गया था, स्वक्ष भारत अभियान सुरू गया था, गांधी जी की कौन्सी जैन्ती पर याद रखे, 2 अक्टूबर 2014 को, वही साल जिस वर्स मोदी जी का पहला कारेकाल सुरू हुआ था, वह पहली बार प्रधान मंत्री बने थे, उनी के द्वारा स्वक्ष भारत कारकरम लाए गया था, स्वक्ष भारत अभियान, यानि 2 अक् अगे बढ़ते हैं, किस राजी की सरकार ने 2 अक्टूबर 2019 से विलेज वालेंटियर सिस्टम लागू किया, विलेज वालेंटियर सिस्टम ये आंधर प्रधिस ने लागू किया, किस ने क्या है? अगला देखे, बापू की देड़ समवी जैनती को भारती रेलवे किस रूप में मनाने जा रहा है? भारती रेलवे देड़ समवी जैनती जो 2019 में हो रही है, इसको किस रूप में मना रहा है? तो याद रखे, सामुदाइक दिवस, यहाँ पर लिया हुआ है, पहला वाला प्रदान मंत्री थे लेकिन नमबर वाईज पूछ रहा है तो दूसरा नमबर आप याद रखेगा लाल बादू सास्त्री जी दूसरे नमबर के प्रदान मंत्री थे गादी जी के देड़ समी जहनती पर पीम मोदी ने कहां पर गादी सोलर पार्क बनाया है उसका उधगाटन किया वो भी उत्तर आपका क्या है वियनो ही है ठीक है आगे देखे लाल बादू सास्त्री जी का जन्म कब हुआ था जली से बताए जन्म कब हुआ था 1904 में हुआ थ हालही में बींग गांधी पुस्तक किस ने लिखा था बींग गांधी पुस्तक के काई थी वो किस ने लिखा था याद रखे पारो आनंद पारो आनंद ने लिखा था बींग गांधी पुस्तक आगे गादी जी के आत्मकाथा का नाम क्या है दोस्तों कई बार पढ़ा चु सित्तर हो जाएगा दो जार निस में यलाल बादु स्थत्री जी की कौन सी जैन्ती मनाई जारी माहत्मा गांदी जी की तो देड़ सम्म strongly जैन्ती है और यला बादु स्थ pir जी की नौन सी जैन्ती ठीक है इफी तरह से आज की सीरीज समाप्त होती है उमीद करता हूँ आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा आज के इस फैक्ट वीडियो से और जो लोग कम सब्दों इतिहास को पढ़ना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही अच्छा है और दोस्तों जो लोग नए ह मैं यह काना चाहूँगा आप हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लो क्योंकि अब आपके जिम में ठाराव आने वाला है आप अस्थाई रूप से पढ़ने के लिए तयार हो जाए क्योंकि हमारे चैनल पे सभी विषय के बारे में डिटेल से पढ़ाया गया है सभी व कर सकें ब्लॉग पढ़ सकें वीडियो देख सकें और इसके अलामा करेंट अफेर से संब्दित बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर हैं प्रिविएस यहर पेपर हो गया मौक टेस्ट पेपर हो गया और यह सब कुछ कारकरम हम लोग निसुल्ख चला रहे हैं ताकि हर ब्यक्त